प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका Knowledge Plan पर। और Knowledge Plan पर हमने शुरू किया है मैथमेटिक्स की एनसीईआरटी की सीरीज को, जिसमें हमने टेंथ प्लस वन और प्लस टू तीनों क्लासेस को लिया है। तो प्यारे बच्चों आज हम शुरू करेंगे प्लस टू क्लास का जो चैप्टर है फिफ्थ, जिसका नाम है Continuity and Differentiability। और शुरू करने से पहले जिस बच्चे ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का जो साइन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि प्रत्येक नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और साथ में ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ चैनल को शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं Continuity and Differentiability। और इसको समझने से पहले हमें इसकी डेफिनेशन, इसके बेसिक कंसेप्ट को समझना बहुत ज्यादा आवश्यक है। तब तक जब तक आप इसके बेसिक कंसेप्ट को नहीं समझ पाएंगे तो अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान से देखिए और बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो Continuity को देखते हैं। तो Continuity क्या है वास्तविकता में? Continuity को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो आपके पास सबसे पहले है Continuity, और Continuity समझने से पहले आपको करना क्या होगा, आपको लिमिट के कंसेप्ट पे जाना होगा जो कि आप प्लस वन क्लास में पढ़ के आए हैं। तो देखिए Continuity का मतलब क्या है, इसको समझने के लिए मेरे पास एक फंक्शन है, मैं एक एग्जांपल के तौर पे से आपको समझाता हूं। लेट हमारे पास कोई फंक्शन है जिसका नाम है एफ एक्स, और जो एफ एक्स की वैल्यू है वो इस प्रकार से है, f x equal to one, one if x is greater than less than और इक्वल टू जीरो, एंड यही वैल्यू आपकी आती है मान लीजिए two if x is greater than zero. तो let we have a function f x and the f x equal to one if x is less than equal to zero and f x equal to two if x is greater than zero. We can say that this is equal to y. हम फंक्शन को y से भी डिनोट कर सकते हैं, y is equal to f x और f x equal to this जो गिवन है आपको। अब आप क्या करते हैं, अब आपको इस फंक्शन का ग्राफ खींचना है, ड्रा करना है। तो देखिए let we have coordinate axis, मान लीजिए हमारे पास ये कोऑर्डिनेट प्लेन है x O x dash and y O y dash. तो इस फंक्शन का ग्राफ खींचना है, खींचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए आपकी एक्स की वैल्यू क्या हो, लेस देन इक्वल टू जीरो, आपकी एक्स की वैल्यू या तो जीरो है या लेस देन इक्वल टू जीरो है, देन वाई इक्वल टू क्या आता है, यानी एफ एक्स इक्वल टू क्या आता है आपका वन। मान लीजिए यहां पे वन है, तो ये जो वन है ये कब आता है, या तो एक्स की वैल्यू क्या हो आपकी जीरो, या जीरो से क्या हो आपकी लेस, तो जीरो से लेस वैल्यू तो इधर है आपकी, ठीक है। तो यहां पर आपका पॉइंट हुआ जीरो एंड वन। इसका मतलब क्या है, यदि एक्स आपका जीरो है या जीरो से जीरो है या जीरो से लेस है तो देन वाई इक्वल टू आपका वो आता है वन। सिमिलरली अगर आपकी वैल्यू क्या है एक्स से बड़ी है तो वाई क्या आता है आपका टू, तो यहां पे मैं ले लेता हूं टू, तो ये जो टू है ये कब आता है आपका y का मान या एफ एक्स का मान, जब आपका x का मान क्या हो, जीरो से केवल बड़ा, जीरो के बराबर नहीं, तो जीरो से बड़ा तो यहां पे होगा ना, जीरो से बड़ी वैल्यूज तो सारी की सारी क्या है आपकी इधर है राइट हैंड साइड में। तो मैं यहां पे ले लेता हूं ओपन इंटरवल, और ओपन इंटरवल का मतलब क्या है कि x की वैल्यू जीरो नहीं है, क्योंकि जीरो तो यहां होनी चाहिए, तो यहां से खाली छोड़ेंगे। x की वैल्यू क्या है, केवल जीरो से बड़ी है, तो इसलिए मैंने यहां पे ऊपर ओपन इंटरवल लिखा। तो यहां पर y का मान कितना आ रहा है आपका टू, तो ये पॉइंट हुआ आपका जीरो कोमा टू, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने इसका ग्राफ खींचा। अब आप इस ग्राफ से क्या कंक्लूजन आप निकालते हैं, तो देखिए ये मतलब है, इसको कहेंगे जैसे x की वैल्यू जीरो से छोटी छोटी या जीरो के बराबर है। जीरो से छोटी का मतलब है minus zero point zero one, minus zero point zero zero one, minus zero point zero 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 one. इस प्रकार से जब आप x की वैल्यू रखते हैं तो y का मान उस समय आपका क्या आता है, वन। इसको बोलते हैं हम left hand limit, L H L. L H L का मतलब क्या है, लेफ्ट हैंड लिमिट। इसको कैसे लिख सकते हैं आप, इसको ऐसे लिख सकते हैं, if x tends to zero negative. Zero negative का मतलब है x की वैल्यू जीरो की नेगेटिव साइड से जीरो की तरफ आ रही है, ठीक है। x की वैल्यू जीरो के नेगेटिव साइड में जितनी वैल्यूज हैं जीरो के नियर बाई, उनसे जीरो की तरफ आ रही है, उस समय आपका जो फंक्शन एफ एक्स था या y था उसका मान क्या रहा आपका वन। तो ये है left hand limit of function f x at x is equal to zero, ठीक है। इसी प्रकार से जब आर एच एल की बात करते हैं आप, राइट हैंड लिमिट, इसको क्या करते हैं, प्लस वन क्लास में पढ़ के आए हैं आप, तो इसमें क्या करते हैं, x tends to zero positive. Zero positive का मतलब है आपकी x की वैल्यू जीरो की तरफ आ रही है, कहां से, राइट हैंड साइड की तरफ से, यानी कि zero point one zero, zero के आसपास जितने पॉइंट्स हैं उनके, उनसे आपकी वैल्यू किसकी तरफ आ रही है, जीरो की तरफ। तब आपका फंक्शन जो एफ एक्स है या वाई है उसका जो मान हो रहा है वो क्या हो रहा है आपका, वो हो रहा है राइट हैंड साइड की तरफ से आ रहा है, तो, तो फंक्शन की वैल्यू हो रही है आपकी टू, ठीक है। और यदि आप क्या देखते हैं, सीधा एफ ऑफ जीरो पे आप इस फंक्शन का एफ ऑफ जीरो के ऊपर यानी जीरो के ऊपर इस फंक्शन की वैल्यू देखते हैं, तो आप यदि यहां पे एफ ऑफ जीरो देख दे, रख देते हैं तो कहां रखोगे वैल्यू, यहां तो एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी बड़ी है और यहां पर एक्स की वैल्यू क्या है, जीरो के बराबर भी है। तो जब आप जीरो रखते हैं एक्स की वैल्यू तो आपका वाई का मान क्या आता है उसमें वन, तो एफ ऑफ जीरो यानी कि वन, यानी आपकी left hand limit of function f x क्या आई वन जीरो के ऊपर। और ऐसे ही right hand limit of f x at x is equal to zero, तो वो क्या आई आपकी राइट हैंड लिमिट टू, और सीधा एफ ऑफ जीरो पे मान क्या आया आपका वन। अब इन तीनों से आपने कंक्लूजन निकाला, क्या कंक्लूजन निकाला आपने इन तीनों से, आपने ये कंक्लूजन निकाला कि यदि मैं इस फंक्शन का ग्राफ खींचता हूं तो मुझे इस फंक्शन का ग्राफ खींचने के लिए यहां से यहां जाने के लिए पेन को उठाना पड़ता है प्यारे बच्चों, क्योंकि पेन को उठाए बिना हम ग्राफ नहीं खींच सकते। पेन को यहां जब मैंने ये ग्राफ खींचा इधर वाला, तो फिर उसके बाद ये खींचा, तो मैं यहां से यहां तक गया तो मुझे पेन को उठाना पड़ा। तो अब क्या आया, इससे कंक्लूजन ये निकला कि ये इस ग्राफ की Continuity टूट जाती है। किस पॉइंट के ऊपर, जीरो के ऊपर। जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में यहां तक पहुंचे हम, जीरो के राइट हैंड साइड में हम कहां पर पहुंच गए, यहां पर। तो फंक्शन का ग्राफ जो है वो टूट गया, उसकी Continuity टूट गई। तो इसलिए ये जो फंक्शन है एफ एक्स, ये जीरो के ऊपर क्या है, डिसकंटिन्यूअस है, क्योंकि ये इसकी Continuity जीरो के ऊपर टूट जाती है। तो इसलिए इन तीनों से कंक्लूजन क्या निकला, निकला आपका कि आपकी जो एफ क्या है, आपकी एल एच एल और फंक्शन की वैल्यू वन के जीरो के ऊपर, ये दोनों तो बराबर हैं, बट not equal to क्या है आपके पास, एफ ऑफ जीरो भी बराबर है आपका किसके, एल एच एल के, लेकिन जो आपकी राइट हैंड लिमिट है आर एच एल, ये बराबर नहीं है। ये तो कितनी आ रही है आपकी टू, ये दोनों तो बराबर थी आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट और पॉइंट के ऊपर वैल्यू, ये तीनों तो, ये दो तो बराबर हैं, एफ ऑफ जीरो भी है और एल एच एल भी बराबर है, लेकिन आर एच एल आपकी इक्वल नहीं है। तो अगर नहीं है तो आपके फंक्शन का ग्राफ टूटता है, तो the function is क्या है, डिसकंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस, ठीक है, at x is equal to zero. कौन है डिसकंटिन्यूअस, आपका फंक्शन एफ, यानी आप ये भी कह सकते हैं एफ एक्स। आपका फंक्शन एफ एक्स जीरो के ऊपर कैसा है, डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। तो ये है Continuity की डेफिनेशन और लिमिट की डेफिनेशन। इसके बाद एक और एग्जांपल के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। तो एक अन्य एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन है एफ एक्स इसी तरीके से, और वो एफ एक्स किसके इक्वल है, आपका एफ एक्स है, मान लीजिए let we have a function f x, और इसकी वैल्यूज क्या है वन, कब, इफ आपका एक्स क्या हो, आपका x is not equal to zero, और इसी की वैल्यू क्या आती है मान लीजिए टू, if x क्या हो आपका इक्वल टू जीरो। तो इस फंक्शन का ग्राफ खींचने का प्रयास करते हैं इसी तरीके से जैसे पिछले का खींचा था हमने। तो हमने क्या लिया, कोऑर्डिनेट एक्सिस लिया, ठीक है, X O X dash and Y O Y dash. अब देखिए आप, अब इसमें क्या कहता है, अगर x की वैल्यू क्या हो आपकी जीरो हो तो then y equal to क्या बनता है आपका सीधा टू। तो बस ये है आपका, मान लीजिए यहां पे वन है और यहां पे आपका टू है, तो आपने जब x zero रखा तो y आ गया आपका सीधा टू, तो ये क्लोज इंटरवल होगा। क्यों, क्योंकि मैंने x को जीरो रखा है और जीरो कहां पे होता है x का मान, y axis के ऊपर, तो ये हो गया आपका पॉइंट जीरो कॉमा टू। ऐसे ही अब यहां पे आइए आप, x is not equal to zero का मतलब क्या है, x की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, यानी या तो जीरो से कम है या जीरो से ज्यादा है नियर बाई में, तो तब आपका y का मान क्या आता है वन, तो वन तो आपका यहां पे है। और ये वन जो कब आता है y का मान वन, जब x zero नहीं है, तो जीरो यहां पे तो मैं लिख नहीं सकता, तो इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, x zero नहीं है तो यहां पे ओपन इंटरवल कर लिया। और आप जब क्या करते हैं, x के राइट हैंड साइड में जाते हैं, राइट हैंड साइड का मतलब है x की वैल्यू क्या है, जीरो से आपकी बड़ी है, या x की वैल्यू जीरो से क्या है आपकी लेस है, छोटी है, तब y का मान क्या आ रहा है आपका वन, ठीक है। तो ये पॉइंट हुआ आपका zero and one. Zero and one का मतलब है जीरो से बड़ी या जीरो से छोटी, और y क्या रहा आपका केवल वन, ठीक है। तो अब इसमें देखिए आप, पहले मैं जब जीरो के ऊपर गया तो मैंने पेन को यहां रखा था, अब मैं क्या कर रहा हूं, यदि मैं जीरो से लेफ्ट की तरफ जाता हूं तो मुझे पेन को यहां से लेकर के यहां तक जाना पड़ता है, और जीरो से राइट की तरफ जाता हूं, ठीक है, तो मुझे पेन को यहां से उठा करके अब यहां से यहां तक जाना पड़ता है। तो इसलिए क्या आपके फंक्शन का जो ग्राफ खींचने में मुझे पेन को लिफ्ट करना पड़ा, बिल्कुल लिफ्ट करना पड़ा, यहां से यहां, फिर यहां से यहां। तो ये फंक्शन भी क्या है आपका, ये भी है आपका डिसकंटिन्यूअस। कैसे आया ये, जब मैंने लिमिट निकाली L H L, left hand limit कहां पे, L H L x tends to zero negative का मतलब है जीरो से नेगेटिव साइड में क्या आ रही है आपकी वैल्यू, जीरो की तरफ आ रही है। तो आपके फंक्शन एफ एक्स का मान जो हो रहा है उस समय हो रहा है वो कितना हो रहा है वन, ठीक है। और इसी प्रकार से जब आर एच एल निकालते हैं आप राइट हैंड लिमिट किस पे, at x tends to zero positive, zero positive का मतलब राइट की तरफ से जब आप की एक्स की वैल्यू जीरो की तरफ आ रही है तब आपके एफ एक्स फंक्शन का मान आ रहा है कितना वन। यहां से देख लीजिए या वहां यहां से देख लीजिए ऊपर से कितना आ रहा है वन, तो ये भी ठीक है वन आ रहा है। लेकिन जब आप क्या करते हैं, आप इस फंक्शन की एफ एक्स की वैल्यू एफ ऑफ किसके ऊपर निकालते हैं, जीरो के ऊपर निकालते हैं, तो यानी x is equal to zero है तो तब आपका फंक्शन आ रहा है टू। तो आपकी जो लेफ्ट हैंड लिमिट है एल एच एल और R H L right hand limit, वो एफ ऑफ जीरो के बराबर नहीं आ रही है। एफ ऑफ जीरो पे लेफ्ट हैंड लिमिट, जीरो पे राइट हैंड लिमिट और जीरो के ऊपर फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं है, ये दो तो बराबर है, ये तीसरी बराबर नहीं है। तो इसलिए फंक्शन के ग्राफ में क्या हो रहा है, डिसकंटिन्यूटी आ रही है, टूट रहा है, यहां से उठ करके मुझे यहां आना पड़ रहा है, तो ठीक है, ऐसे आना पड़ रहा है। तो इसलिए अब इन दोनों से कंक्लूजन क्या निकला कि यदि फंक्शन को आपने कंटिन्यूअस करना है, यदि फंक्शन कंटिन्यूअस है तो उसमें left hand limit L H L Right hand limit R H L और पॉइंट के ऊपर फंक्शन की वैल्यू यानी कि एफ ऑफ जो भी पॉइंट है, मान लीजिए सी है, ये तीनों बराबर आएंगे तभी आपका फंक्शन कंटिन्यूअस होगा, अदरवाइज नहीं होगा। जैसे अगर यहां पे क्या होता आपका, अगर आपका यहां पे ऐसे होता, आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आती, जैसे टू आती मान लीजिए, लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आती आपकी, मान लीजिए वन आती, वन लेफ्ट हैंड लिमिट, और राइट भी क्या आती वन। और आप जब x की जगह जीरो रखते, आप f of x equal to zero, f of zero मतलब यहां पे फंक्शन की जगह आप जीरो रखते तो उसका मान यहां पे टू की बजाय क्या आता वन, तो फिर ये Continuity नहीं टूटती। अगर आप एफ ऑफ जीरो रखते और वो क्या आ जाता आपका, वो भी वन आ जाता, तो फिर तो जीरो के ऊपर वन मान यहीं पे तो हो जाता वाई का, तो फिर ये आपका ग्राफ बना रहता, तो Continuity नहीं टूटती। तो ये क्यों टूटी, क्योंकि आपका जो जीरो के ऊपर जो वैल्यू है वो क्या है, वो लेफ्ट और राइट लिमिट के इक्वल नहीं है, तो इसीलिए इसने क्या कर दिया, इस Continuity को तोड़ दिया। तो प्यारे बच्चों, ये था Continuity एंड लिमिट का आपका कंसेप्ट। आशा है कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, और यदि आपको अच्छे तरीके से समझ में आया है तो स-, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने का प्रयास करें और अच्छे तरीके से चैप्टर को समझने का प्रयास करें। आप सभी ने ये वीडियो यहां तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगली वीडियो में हम आपके लिए इसी एक्सरसाइज को लेकर के आएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।